Hello students, तो आज हम लोग करेंगे CBAC का 2022-2023 का सेंपल पेपर का सेक्शन B, तो सेक्शन B का पहला कोईशन है, कोईशन नमबर 21, कोईशन नमबर 21 में कहा रहा है, for what value of k will the following pair of linear equations have infinitely many solutions? तो किसी भी एक्वेशन का infinitely many solutions होने के लिए आप लोग का पता है, उसके लिए होना चाहिए, A1 by A2 equal to B1 by B2 equal to C1 by C2 होना चाहिए, अगर इस कंडिशन में हम लोग A1 यहाँ पर हम देख सकते हैं, K है, A2 में 12 है, B1 में 3 है, B2 में K है, और C1 में minus K minus 3 है, और C2 में minus K है, तो यहाँ से अगर हम लोग इतना portion को अगर equal लिख ले हैं, तो मेरे हो क्या मिलता है, देखिए, K by 12 equal to 3 by K, that means K square equal to 36, और यहाँ से K equal to root 36, और मेरे हो K मिल जाएगा plus minus 6, अब यहाँ पर K के दो values आ गए हैं, देखना है मेरे को कि K का value plus 6 लोओ या minus 6 लोओ, तो मैं जब देखता हूँ कि K का value plus 6 बैठा हूँ, जब पहले मैं minus के लिए check करता हूँ कि minus doubtful लग रहा है, तो पहले minus के लिए check कर लेए, क्योंकि minus ही reject होगा लग रहा है, तो minus 6 अगर मैं बेठा हूँ के एका जगा, तो minus 6 by 12, 3 by minus के और यह आ जाता है, minus 6 minus 3 by minus, minus का minus 6, आप लोग ध्यान से देखें, यह आ जाएगा, minus 1 by 2 कटने के बाद, यह भी आ जाएगा, minus 1 by 2 कटने के बाद, और यह minus 9 by minus 6, मतलब आ जाएगा, 3 by 2, तो देखें, यह क्या हो गया, not equal हो गया, that means, अगर मैं k minus 6 ले लूँ, तो जो system of equation है, 4k equal to minus 6, 4k equal to minus 6, system of equation जो है, will have क्या, आपका देखें, यह कब होता है, जब आपका क्या हो जाता है, जब no solution होता है, we'll have no solution, क्योंकि a1 by a2 equal to b1 by a2 is not equal to c1 by c2 हो जाता है, अगर k मैं मैं minus 6 ले लूँ, तो therefore k का answer क्या हो जाएगा, minus 6 reject हो जाएगा, और k हो जाएगा plus 6, ओके, तो k का answer हो जाएगा 6, next करते है, यह figure दियावा, इसमें altitude दिया गया AD और CE, CE भी altitude है और AD भी altitude है, आपको दिख रहा है figure clearly, तो यहाँ पर और एक जीज़े ABC जो है, हाना, altitude जो बल रहा है, P point में intersect कर रहा है, हमें prove करना है यह दोनों triangle को similar, तो similar prove करना है तो आप देखें, मैं एक बार triangle बना लेता हूँ, ABD, ABD आप लोग बना लेंगे हम लोग, कुछ ऐसा ABD, ADB आप लोग देखें, ध्यान से ADB, यहाँ पर B में, यह altitude अगर AD है तो यह perpendicular होना है, है ना, आचा, दूसरा triangle के है CBE, CBE भी बना लेता हूँ, कुछ ऐसा है, C,E,B, देखो मैंने वहीं से जो figure है, वहीं से मैंने दो पार्ट में आपको figure निकाल कर दिखाया है, अब यहाँ पर हम ज्यादा अच्छे से समझ भाएंगे, rather than वह image या जो figure, देखो यहाँ पर clearly पता चल रहा है, कि यह वाला B और यह वाला B common है, दोन में ही है, और C altitude है, और A, D, B, Altitude है, तो C,E, B, perpendicular होगा, तो clearly पता चल रहा है, हम इस तरह से लखेंगे, इन triangle ABD and triangle C,B, E, मेरे को clearly पता है कि A, D, B, जो है, वहीं बराबर है, C,E, B का, क्योंकि दोनो 90 degree है, क्योंकि altitude is 90 degree, दूसरा मेरे को clearly पता है कि angle B तो दोनों में है, तो common angle, common angle, that means क्या by angle angle criteria, ये दोनों क्या हो गए आपके, तो मैं लिखूँगा, therefore triangle ABD is similar to triangle C,B, E, clear है, ये हो गया first portion, और एक question दिया हुआ है, यहाँ पे मेरे को, दूसरे question में क्या बोला हुआ है, देखें, तू में, तू में मेरे को बोलावा है कि PDC जो triangle है, है न, PDC triangle और B, E, C को congruent proof करना है, ओके तो PDC कहां पे देखिए, PDC छोटा सा मेरे को दिख रहा है, यहाँ पे, figure में देखिए, छोटा सा PDC दिख रहा है, आपको ऐसे, जो कि 90 degree है, C, P, D, और एक triangle किया, B, E, C, आपनों ध्यान से देखिए, B, E, C, figure में कहां पे है आपका, वही बड़ा वाला, अब similarity में नाम बड़ा ध्यान से लिखा जाता है, पहले इसी triangle को C, B, E, C लिख रहा है, तो यहाँ पे भी सेम वही बात हो गया, ठीक है, कि clearly में दोनों triangle में, मैं ऐसे लिख लोगा, N triangle, दोनों triangle को नाम बड़ा लिख लेंगे, PDC, N triangle B, E, C, मैं यहाँ पे क्या लिख सकता हूँ, angle PDC बराबर angle B, E, C, क्यों, E, C, 90 degree, clearly दिख रहा है, और मेरे को क्या दिख रहा है, दोनों में angle C, दोनों में ही है, common है, common angle है, दोनों में, that means क्या मेरे का proof होजा रहा है, यहाँ पे by angle angle criteria, यह गया कौन सा कौन सा criteria, by angle angle criterion, अब criterion लिखेंगे, ठीक है, singular form, यह हमारा similar proof हो गया, इसे दर यहाँ पे भी by angle angle criteria, बोध हर similar, ओके, तो approved हो गया, clear, 22 हो गया, next में चल दे, 22 का और पार्ट है, और एक question है, 22 में, यहाँ पे figure में given क्या है, D parallel to EC, D parallel to AC, और क्या given है, D F parallel to AE, proof करना है आप देख सकते हो, यहाँ पे given में, धिया हुआ है proof क्या करना है हमने, है न, यह चीज़ proof करना है मेरे को, तो चल यहाँ कैसे कर सकते हैं, देखे, आप यह figure को मैं अगर ध्यान से देखे हम लोग, तो इस figure में, मैं यह figure से 2 figure भाहर निकाल के मैं आपको बना कर दिखाता हूँ, एक figure को ज़िश्टरा से बना कर दिखाता हूँ, A, B, D, E, और यह D, E, और यह D, E, D, F parallel है न मेरे को दिया हूँ, एक कोशन में, D, F, parallel भी यह गीवन है, यह वाल और यह वाल पैरलेल गीवन है, और एक figure में यह दिखा सकता हूँ, मैं आपको इस ही में, आपको पहचार ना बस ही है, आपको पहचार ना बस ही बड़ा figure को देखके भी आपकर सकते हूँ, B, D, A, E, C, यहाँ पर यह और यह पैरलेल गीवन है, क्लिरली देखो भी में यह गीवन है, कि D parallel to AC और D F parallel to AE, अब इस जब मेरे को पता होता है कि जब यह जो पॉइंट है, इन दो पॉइंट का लाइन अगर पैरलल होता है किसी भी एक साइड का, तो हमको पता है, B, B, P, T, Theorem, B, Basic Proportionate Theorem, जब को इफ मैं लिखता हूँ, इफ, D, E, parallel to AC, तो बाई, B, P, T में क्या लिख सकता हूँ, मैं लिख सकता हूँ, B, D, by, D, A, बराबर, B, E, by, A, C, ओके, और अगर इस ट्राइंगल हो काम हो गया, अब इस ट्राइंगल में आते हैं, अगर, D, F, parallel to A, E है, है न, तो इस ट्राइंगल में मैं, by B, P, T, by Basic Proportionality Theorem में, क्या लिख सकता हूँ, B, D, by, D, A, बराबर, B, F, by, F, E, और इसको 1 ले लिजे, और इसको 2 ले लिजे, देखिए, क्लिरली आपको क्या दिख रहा है, कि from 1 and 2, from 1 and 2, हमें क्लिरली दिख रहा है, कि B, E, बराबर, P, E, by, E, C, लिखना चाहता है, मेरे को यहाँ पर है, आप लोग ध्यान सा देख लिजेगा, B, by, E, C, बराबर, B, F, by, F, E, और यही मेरे को प्रूफ करना है, आपको क्लिरली देख लिजे उपर, ठीक है, क्लिरली आप देख लिजे उपर, यही मेरे को प्रूफ करना है, ओके, ओके, नेक्स्ट में आते हैं, क्वेशन नमबर 23, क्वेशन नमबर 23 में बुलाया, टू कंसेंट्रिक सर्कल अफ रेडिया, 5 सेंटिमेटर और 3 सेंटिमेटर, फाइंड लेंथ अप देख लार्जर सर्कल, which touches the smaller सर्कल, तो पहले मैं फिगर बना लेता हूँ, आप लोग के लिए, फिगर कुछ ऐसा होगा, यह होगा, फिगर आपका, ठीक है, तो फिगर में क्या बला है, कि दो कंसेंट्रिक सर्कल है, ठीक है, बना दिया मैंने कंसेंट्रिक सर्कल, बड़ा सर्कल का जो रेडिया ही है, तो यह मैंने जॉइन कर दिया, यह पॉइंट को यह भी ले लिया, यह center है दोनों का तो मैं लिखूंगा consider two concentric circle with center दोनों का common center है ठीक है where क्या radii of जा radius of singular में लिख ले रेडियस of bigger circle is five centimeter and radius of ऐसे हम लोगे लिख लेना है smaller circle is because figure given नहीं था हमे figure हम बना रहे हैं तो हम figure बना रहे हैं उसो consider कर रहे हैं ऐसा लिखेंगे हम यह figure consider कर रहे है और इस figure में यह five है अच्छा यह वाला जो देखे मैं एक एक लाइन बनाऊंगा एक रेडियस यह बनाऊंगा यह वाला कितना हो जाएगा फिर three तो O P जो है हमारा perpendicular हो जाएगा इतना आपको clear पता है हाचा और एक फिर थेओर में लग जाएगा अगर O P परपेडियस है छोटा circle का और A B tangent है बड़ा circle का clear लिए दिख रहे है कि O P छोटा circle का radius है और A B जो है वो बड़ा circle का tangent है तो अब इसलिए O P परपेंडिकुलर होगा tangent का और एक फिर थेओर में लग जाएगा कि अगर perpendicular center से अगर आए जैसे कि O P आप परपेंडिकुलर है हमको पता चल चुका है अगर वो center से अगर आए और वो मिलाल A B क्या है देखिए आपको clear लिए पता है चोटा circle के लिए A B tangent है और बड़ा circle के लिए A B क्या है chord है तो A B क्या है एक chord है और अगर chord को अगर tangent chord में अगर एक perpendicular center से आता है तो आपको ये थेओरम पता होगा perpendicular from the center to the chord bisect it that means A P बराबर P भी होना चाहिए परपेंडिकुलर from center to the chord bisect it तो ये हो गया हमारा बहुत ही बढ़िया है तो देखो एक चोट एक चोट एक तरफ का triangle जो है मैं एक left side में triangle बनता बहुत दिख रहा है मैं वो बना लेता हूं side में हलका सा आप लोग के लिए आसान होजाएगा OPA यहाँ पर ये 5 ये 3 ये तो मैं AP निकल जाएगा मेरा by using Pythagoras theorem तो मैं लगाता हूं in right angle OPA using या applying आप लेख सकते हो using Pythagoras theorem तो लगाते हैं तो क्या हो जाएगा A O square equal to O P square plus AP square clearly दिख रहा है 5 square equal to 3 square plus AP square ये होजागा 25 और ये 3 का square 9 हो जाता है और left में आएगा तो minus 9 हो जाएगा clearly दिख रहा है 16 बराबर AP square और यहाँ से मेरा AP क्या आजाएगा root over 60 no that means अब AP क्या ये तो एक line था तो negative वला तो हम लेंगे ने इसलिए क्या AP plus 4 आगया that means क्या आगया AP AP अब मेरे को 4 आगया मैं दूसरे color में लिख देता हूं आपको ठीक है AP 4 आगया अगर AP 4 आगया तो clear मैं क्या कह सकता हूं कि AP बरावर PB है तो that means मैं ये विद्व बोल सकता हूं कि जो AB है वो 2 AP के बरावर है clear बात है 2 AP के बरावर है तो AP कितना आए 4 that means answer हो जाएगा 8 cm okay तो होप करता हूं आपको ये बात समझ में आया होगा है ना next करते है 24th if cos theta equal to 7 by 8 अच्छा evaluate ये बड़ा आसांस है देखिए यहां पर मेरे को क्या दिया हुआ है 1 plus sin theta into 1 minus sin theta by 1 plus cos theta into 1 minus cos theta clear अगर A plus B A minus B लगा है तो ये क्या आ जाता है 1 minus sin square theta और ये आ जाएगा 1 minus cos square theta अच्छा 1 minus sin square theta आपको formula ये पता होगा sin square theta plus cos square theta equal to 1 होता है देखिए अगर sin square वहां गया तो left side में क्या बसता है cos square theta बसता है और अगर cos theta अधर गया तो left side में क्या बसता है sin square theta बसता है clear तो इसी formula से ये दो बाकी चीजा हमको मिल रहे है तो देखिए मैं क्या करूंगा 1 minus sin square theta को क्या लिखूंगा cos square theta और 1 minus cos square theta को मैं क्या लिखूंगा sin square theta अब मैं power दोनों में same है तो मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं आराम से और ये कितना होजाएगा cos theta by sin theta होजाएगा cot theta that means को cot theta का square मिल गया और cot theta कितना given है seven by eight that means seven by eight का square ये हो जागा seven seven जा 49 और eight eight जा 64 ठीक है तो यहां मारा answer हो गया है clear है चलिए next 25 if the perimeter of a quadrant of a circle of radius अचा find the perimeter of a quadrant of a circle of radius 14 cm अचा quadrant of a circle कैसा होता है सोचो ऐसा होगा quadrant मतलब गया one fourth part of circle right quadrant में मुझे ये भी पता है कि ये 90 degree होता है क्योंकि चार part होते है circle के उसका ये एक part है अचा मेरे के बात बता हो circle का ये भी radius हो गया ये भी radius हो गया हाना तो perimeter नेकलना कौन सा बड़ा बात देखो perimeter कैसे निकलेगा एक radius प्लस दूसरा radius प्लस ये जो एक arc बन रहा है वो arc length length of arc तो radius तो मुझे पता है 14 और 14 तो मैं ये radius last में बिठाऊंगा radius last में बिठाते हैं चलो ये हो जागा two radius तो यहाँ पे length of arc देखिए अगर पूरा circle का circumference अगर पूरा circle का circumference two pi r होता है तो quadrant of circle का circumference क्या होगा one-fourth क्योंकि quadrant क्या होता है one-fourth होता है that means pi r by two तो length of arc क्या हो जागा pi r by two क्योंकि quadrant का one-fourth मैंने निकाल दिया आपको दिखा दिया मैंने clearly हाना तो ये जो quadrant है ये वाला quadrant का जो ये arc है ये circle का circumference का one-fourth है और one-fourth क्योंकितना होता है pi r by two मैंने बठा दिया तो ये हो जाएगा two into radius क्योंकितना है 14 plus और यहां पर pi का value बठाएंगे 22 by seven और निच्चे two पहले से था और radius बठाएंगे उपर 14 तो seven two is a 14 two elevens a 22 आपका हो जाएगा अच्छा 25 में और एक question है find the diameter of a circle whose area is equal to the sum of area of the two circle of radii 24 centimeter and seven centimeter अच्छा तो question ऐसा बला है कि दो circle का radii दिया होए एक का 24 और एक circle का radii दिया होए उसका radii दिया होए seven centimeter में ओके तो मेरे को बोल रहा है कि एक दूसरा circle है ठीक है find the diameter of a circle whose area is अच्छा इस circle का area जो एक बड़ा circle है सोचो radius r तो इस circle का area है यह इन दोनों circle का area का plus के बनाबर है मतलब सोचो circle यह area of circle one plus सोचो यह circle one यह circle two और यह बड़ा circle तो area of circle two बड़ाबर area of this बड़ा circle clear है बात तो इसका area का formula क्या होता है यह पाई आर square मतलब पाई इंटो 24 square यहां पर हो जाएगा पाई इंटो 7 square यहां पर हो जाएगा πाई into capital R ka square πाई common निकालें, यह हो जाएगा 24 ka square यह हो जाएगा 7 ka square यह हो जाएगा तो πाई तो कटना ही कटना है, आप इधर से उदर ले जाएंगे तो यहाँ जाएगा 576 यह हो जाएगा 49 और यह हो जाएगा R square अच्छा 576 plus 49 करेंगे तो आपके आजाएगा 625 okay तो मेरा radius कितना आजर आप देखे clearly r is equal to root over 625 हो जाएगा क्योंभी square जाएगा उस तरफ और मेरा जो ये बड़ा circle का radius हा जाएगा plus minus 25 लेकिन मैं minus नहीं लोंगा क्योंगे radius है negative नहीं हो सकता है तो plus 25 okay तो radius plus 25 आए मुझे नहीं काना था diameter of this circle हाना तो diameter तो required diameter था वो answer मेरा इस्टर सलिएगा therefore required diameter कितना 2 into 25 that means 50 centimeter okay तो चलिए 25 का भी हो जा रहा है दोनो question करेंगे 25 का